नमस्कार, Anita Mathur, Department Of Geography, Babu Shobharam Government Arts College Alwar. B A Honours Part II के स्टूडेंट्स के लिए हम Ecological Principles and concepts की बात कर रहे थे और हमने देखा था कि ये जो प्रकृति है इसमें कौन से नियम कायदे हैं जो साइलेंटली वहाँ पर होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, हम उन्हें महसूस नहीं कर सकते, परंतु हर चीज़ एक सेट पैटर्न पर काम करती है। तो इसके हम अभी तक दस सिद्धांतों पे बात कर चुके थे। आज हम इसका ग्यारहवां सिद्धांत जो है उसको पढ़ते हैं, जिसमें ये बताया गया है कि सामान्य या घटना रहित पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता जो है वो होम्योस्टैटिक मैकेनिज्म द्वारा प्राप्त होती है। पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता का क्या अर्थ होता है? पारिस्थितिक तंत्र में प्रत्येक तत्व के उपयोग में एक संतुलन कायम रहे, ऊर्जा के निवेश मतलब ऊर्जा के इनपुट और आउटपुट में संतुलन रहे, विभिन्न जैव रासायनिक चक्र जो केमिकल साइकिल्स होती हैं एक नॉर्मल रूप में एक्टिव रहें और सभी तत्व जो हैं वो सही दिशा में काम करते रहें। हम ऐसी आदर्श परिस्थिति को क्या कहेंगे? घटना रहित पारिस्थितिक तंत्र। मतलब प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र में अंतःनिर्मित स्वतः नियंत्रण की प्रक्रिया होती है। मतलब एक सेट मैकेनिज्म होता है। यहाँ पे हमें कोई डंडा लेके पुलिस नहीं खड़ी करनी पड़ती है कि वो नियमों का पालन करवाए, परंतु यहाँ पर एक नॉर्मल रूप से ये सारे चीज़ें चलती रहती हैं। ये मैं वो बात कर रही हूँ, एक आदर्श स्थिति की बात कर रही हूँ जब हम प्रकृति को किसी भी रूप में नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। अगर हम प्रकृति को, पारिस्थितिक तंत्र को उसी के हाल पर छोड़ दें तो वो एक आदर्श पारिस्थितिक तंत्र हमारे सामने होगा, सामान्य होगा, घटना रहित होगा। वो स्व में स्वनिर्मित एक नियंत्रण जो कि भाई सेल्फ उसने मैकेनिज़्म अपना डेवलप कर रखा है वो रेगुलेट होता है वहाँ पर और उसमें कोई भी नेगेटिव चीज़ ऐड नहीं होती है। तो अगर हम इस प्रकार की पारिस्थितिक तंत्र की कल्पना करते हैं तो ये एक बहुत ही आदर्श स्थिति की बात हम करते हैं। पारिस्थितिकीय विविधताओं तथा जटिलताएँ पारिस्थितिक तंत्र की और पारिस्थितिक परिस्थितियों की स्थिरता को बढ़ा देती है।
पारिस्थितिक स्थिरता की संकल्पना को अलग-अलग ज्योग्राफर्स ने अपने ही तरीके से बताया है, सबने अपनी तरह से इसकी व्याख्या की है। जैसे आहार जाल की विविधता में वृद्धि पारिस्थितिक तंत्र की स्थिरता को प्रोत्साहित करती है, प्रमोट करती है। क्यों करती है? क्योंकि आहार जाल में वृद्धि विशेष जीवों की, एग्जॉटिक जो ऑर्गेनिज्म होता है, के बाह्य अतिक्रमण के प्रति यह तंत्र जो होता है वो ज़्यादा सहनशील होता है, उसकी सहनशीलता बढ़ती जाती है। ये एल्टन ने कहा है। आप इस प्रकार के अलग-अलग किताबों में देखेंगे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको इस प्रकार के देखने को मिलेंगे। अब हम आते हैं बारहवें पॉइंट पे। इसमें कहा गया है कि जब कोई पारिस्थितिक तंत्र पर्यावरण में होने वाले जो चेंजेस हैं, जो परिवर्तन हैं, उनके साथ अगर एडजस्ट हो जाता है, एडजस्ट नहीं हो पाता है, तो उसमें उसका क्या रिजल्ट रहता है? पारिस्थितिक तंत्र में अस्थिरता की स्थिति पैदा हो जाती है। उसका बैलेंस जो है वो कुछ टाइम के लिए ख़राब हो जाता है। पारिस्थितिक तंत्र की अस्थिरता जब पैदा होती है जब पारिस्थितिक तंत्र में होने वाले पर्यावरणीय परिवर्तन पारिस्थितिक तंत्र की उन पर्यावरणीय दशाओं को समायोजित करने और उसकी सहनशीलता को, क्षमता को से अधिक हो जाते हैं। ये आप ये देखिए कि अगर नॉर्मल प्राकृतिक रूप में सब चीज़ें चलती रहती हैं तो प्रकृति में कोई छोटे-मोटे परिवर्तन भी अगर होते हैं तो बाकी परिस्थितियाँ उसके हिसाब से समायोजित हो जाती हैं, एडजस्टमेंट पैदा करती रह करती रहती हैं और ज़रूरत के हिसाब से अपने आप में परिवर्तन भी करती है। और ये परिवर्तन वो जितना अधिक करती है, जितनी अधिक सहनशीलता होती है, जितनी अधिक क्षमता उसमें होती है, उतना ही पारिस्थितिक तंत्र में बैलेंस बनता रहता है। उसके बाद थर्टीन पॉइंट की बात करते हैं। इसमें इसके कुछ पॉइंट्स हम ऑलरेडी डार्विन की थ्योरी में पढ़ चुके हैं कि जातियों का जो उद्भव होता है वो पारिस्थितिक तंत्र की गतिक प्रकृति का प्रदर्शन करता है। कैसे? मतलब ये एक प्रक्रिया है। हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो बहुत स्मार्ट है, वो समय के अनुसार, प्रकृति के अनुसार अपने एडजस्टमेंट बिठाता है और वो बहुत तरीके से हमारे सामने चीज़ों को प्रदर्शित करता है। चार्ल्स डार्विन ने अपने जो नेचुरल सिलेक्शन या प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया के द्वारा जातियों के उद्भव की विधि बताई थी, नियमों का आ, नियमों के बारे में बताया था। उन्होंने ये बताया था कि प्राकृतिक चयन की संकल्पना के अनुसार जीवों की जो संख्या है, उनकी जो पॉपुलेशन है, वो पॉपुलेशंस वो एक तरह से यौन संबंधों के द्वारा प्रजनन करने वाली जो जातियों के सदस्य के समुदायों को कहते हैं। मतलब हमारी प्रकृति में जो एक ये नेचुरल सिलेक्शन है, इसके द्वारा हम नए जीवों के उद्भव की भी बात कर सकते हैं और ये जो इनमें प्रजनन क्षमता होती है, इसी प्रजनन क्षमता के द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी वंशानुगत विभिन्नताएँ बढ़ती जाती हैं। मतलब वंशानुगत जेनेटिक रूप से भी चेंजेस बॉडी में आते रहते हैं और ये परिवर्तन आगे जाके इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि नए जीवों के उद्भव का ही आधार बन जाता है। उस सिद्धांत में हमने पढ़ा था, या मोटे रूप में एंथ्रोपोलॉजी से के से रिलेटेड अगर कुछ देखें, आप नेट पे सर्च कीजिए तो मानव के शरीर में भी बहुत परिवर्तन आए। उसकी खोपड़ी के साइज़ में, उसकी आँखों के साइज़ में, उसके स्ट्रक्चर में बहुत परिवर्तन आए हैं। और ये तो हमें पता ही है कि मानव जो है उसके पूर्वज बंदर थे। धीरे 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 उनमें एक प्राकृतिक रूप से क्या परिवर्तन आया, वो जो वंशानुगत क्या क्या परिवर्तन आया कि उनकी बैकबोन स्ट्रांग होने लगी और वो चार पैरों की जगह दो पैरों से चलने लगे, हाथ विकसित हुए, उंगलियाँ विकसित हुई। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये एक जेनेटिक चेंजेस उनमें आए और इन जेनेटिक चेंजेस की वजह से क्या हुआ कि उनके शारीरिक रूप में परिवर्तन आया और हम ये मान सकते हैं कि नए जीव की रचना हुई। चार्ल्स डार्विन द्वारा जो प्रतिपादित किया गया था सिद्धांत, उसके प्रमुख नियमों और सिद्धांत को रॉबिन्सन ने भी कुछ मोटे तौर पर कुछ पॉइंट्स देके उसको बताया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि जितनी भी जेनेटिक विभिन्नताएँ होती है वो मामूली होती हैं और धीरे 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 वो बढ़ती जाती हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वो सशक्त होती जाती हैं और इससे क्या होता है कि नई जातियों का उद्भव होता है। ये जो विशेषताएँ होती हैं ये एकाकी रूप से खास उपयोगी होती हैं और धीरे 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 निश्चित पर्यावरण के जीवन संघर्ष के लिए दक्ष होती हैं, उसको ये आ, सुगम बना देती हैं उसके लिए ये काम। और आ, इन सभी जीवों में जो प्रजनन क्रिया होती है वो इनके सर्वाइव को सर्वाइवल को, भाई संतानोत्पत्ति की क्षमता अगर होती है तो वो आगे पीढ़ी दर पीढ़ी वो चीज़ें आगे बढ़ती जाती हैं। ये सारी जो चीज़ें हैं इनसे हमें पता लगता है कि किस प्रकार से प्रकृति में नई नई चीज़ों का उद्भव होता है, नई नई चीज़ों का विकास होता है, नई प्रजातियाँ किस प्रकार से पैदा होती हैं। उसके बाद अगर हम फोर्टीन पॉइंट जो है उसकी बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि आ, कभी-कभी संतान अपने माता-पिता से बहुत अलग होती है। एक ही पीढ़ी में आप ये देखिए, एक ही परिवार में सारी संतानों की शक्ल एक सी थोड़ी होती है, वो अलग-अलग प्रकार की होती है। तो ये जो क्या है, ये म्यूटेशन है। म्यूटेशन मतलब कि गुणों का एक तरह का बदलाव है, वंशानुगत बदलाव है, विभिन्नताओं का संचालन होता है। हम ये कह सकते हैं कि आ, भगवान के पास बहुत सारे डिज़ाइंस हैं, तो वो मेन चीज़ें अगर ले लेता है तो वो इंटरब्रीडिंग जिसे हम कहते हैं, उसके आधार पर सभी संतानों की जो शक्लें होती है उनमें थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन होता है, जो गुण होते हैं उसमें थोड़ा-थोड़ा परिवर्तन होता है। तो ये जो चीज़ है ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और इसके अपने ही नियम कायदे हैं, उसके तहत ये सारी चीज़ें हमारे पारिस्थितिक तंत्र में आपको निरंतर दिखाई देती है। आप ये मान सकते हैं कि वंशानुगत उन्नति के तहत भी हमें एक विभिन्नता का भी गुण है और ये विभिन्नता का गुण जो है प्रकृति का, इसी के द्वारा इसकी समस्त संतानों की आकृति और आकार समान नहीं होता है, उनमें कहीं ना कहीं परिवर्तन होते हैं, जेनेटिक परिवर्तन होते हैं जो फ्रीक्वेंसी के आधार पर, जैसे हमें किसी भी चीज़ की मेकिंग के लिए दस चीज़ों की ज़रूरत है और हमारे पास सौ चीज़ें हैं, तो सौ में से कोई दस चीज़ें एक बार में काम करती है। इसीलिए ये विभिन्नता का गुण जो है ये पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ता जाता है और ये हमारी प्रकृति का एक गुण है। तो ये जो मेन पॉइंट्स हमने आ, ये हम देख रहे हैं, इसमें ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट, प्रकृति चयन का एक अपना ही बहुत इम्पॉर्टेंट नियम हम यहाँ पर मान सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं प्रजनन पृथक्करण की बात करते हैं। जो रिप्रोडक्शन आइसोलेशन होता है वो आ, भी जाति के उद्भवन की एक प्रक्रिया मानी जाती है और इस क्रिया के द्वारा किसी भी जाति के जीवों का उद्भव होता है जो आकार और संरचना की दृष्टि से एक दूसरे से अलग होते हैं। वही बहुत सारी डिज़ाइंस हैं और आप ये मानिए कि क्रॉस ब्रीडिंग भी कई बार हमारे वातावरण में हमें देखने को मिलती है। तो क्या होता है कि आकार और संरचना की दृष्टि से जो जीव हैं उनमें जीव जीन्स जो होते हैं उनका विनिमय होता है, आदान प्रदान होता है और वो इस आदान प्रदान के को एक ऑब्स्टिकल के रूप में, बैरियर के रूप में कुछ अवरोध होते हैं और उस वजह से आ, हम ये मानते हैं उन अवरोधों के कारण आकार की दृष्टि से विलग प्रजातियों के सदस्यों का लैंगिक संपर्क नहीं हो पाता है। This is very important.
ये जातियाँ अपने मौलिक रूप स्वरूप को बनाए रखती है। इसका सीधा सा क्या आपको मैं साधारण भाषा में बताऊँ कि अगर हम कैट और डॉग की बात करते हैं तो उसमें लैंगिक संपर्क नहीं होता है। यहाँ पर एक पृथक्करण होता है जो प्रजनन पृथक्करण की प्रक्रिया इन दोनों को अलग रखती है और अलग रखने से वो जो जो जीव है वो अपनी ही प्रजातियों में विभिन्नताएँ पैदा करता रहता है, वो आपस में क्रॉस ब्रीड नहीं हो सकती हैं। ये हमारी प्रकृति का नियम है और इसी प्र, इसी नियम के तहत क्या फ़ायदा होता है कि जीवों की एक रूपता बनी रहती है। Thank you.